हेलो डियर्स, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं orange peel fertilizer plus pesticide, मतलब कि संतरे का छिलके का खाद प्लस कीटनाशक हम किस तरीके से बना सकते हैं। बनाएंगे भी और पौधे में इस्तेमाल भी करेंगे, लेकिन इस्तेमाल करने से पहले आपको आना चाहिए इसका सही तरीका, तभी पौधे में ज़बरदस्त तरीके से फ़ायदा होगा। अगर आपके पौधे में बिल्कुल भी ग्रोथ नहीं हो रही है, पौधे में चींटियाँ या मिलीबग्स या किसी इंसेक्ट का अटैक है, तो सारे प्रॉब्लम इस फर्टिलाइज़र के द्वारा दूर हो सकते हैं। तो दोस्तों एक बार फिर से आपका अपने ही gardening channel gardening with moms में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। ये वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, फेसबुक या इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये रहा दोस्तों orange peel fertilizer, संतरे के छिलके का खाद, जो 100% ऑर्गेनिक होममेड वेस्ट मटेरियल से बना हुआ है। अक्सर हम संतरे खा करके छिलके फेंक दिया करते हैं या फिर कुछ लोग इसे कंपोस्ट बिन में डालते हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने बनाया है ऑरेंज के छिलके का लिक्विड फर्टिलाइज़र। आपको मैं ये चीज़ बता दूं, किसी भी पौधे में अगर आप कोई भी फर्टिलाइज़र लिक्विड फॉर्म में डालते हैं तो वो फर्टिलाइज़र बहुत ही जल्दी पौधे में असर होता है। लिक्विड के जगह अगर आप सॉलिड फॉर्म या पाउडर फॉर्म में कोई भी चीज़ को डालते हैं तो वो थोड़ा स्लो असर करता है पौधे के ऊपर। तो अगर आपको जल्दी में रिजल्ट चाहिए बहुत ही अच्छा, तो फिर आप लिक्विड फॉर्म में ही किसी भी फर्टिलाइज़र को डालिए। यहाँ पर भी हमने ऑरेंज के छिलके का लिक्विड फर्टिलाइज़र ही बनाया है। इस फर्टिलाइज़र को बनाने के लिए मुझे करीब दो महीने का समय लगा है, लेकिन मैं आपको एक शॉर्टकट तरीका भी बताऊंगी जिससे आप इसे एक दिन में भी बना सकते हैं, असर लगभग बराबर ही होगा। फिर आप बोलेंगे कि मैंने तब दो महीने क्यों दिए, तो दो महीने देने का भी एक अपना फ़ायदा है, वो मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगी। और एक चीज़, वीडियो को कहीं भी स्किप मत कीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट टिप्स, ज़रूरी बातें जो आपके पौधे के लिए काफ़ी लाभदायक होगा, हो सकता है छूट जाए, इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। दोस्तों इस फर्टिलाइज़र के इस्तेमाल से अगर आपके पौधे में बिल्कुल भी चमक नहीं है, पौधा डल लग रहा है, ऐसा लगता है कभी कभार पौधा कि पत्तों में कभी शाइनिंग नज़र आती है, कभी पौधा बिल्कुल बेजान लगने लगता है, पौधे में बिल्कुल भी ग्रोथ नहीं होती है, नए शूट्स नहीं आते हैं, ये फर्टिलाइज़र आप सिर्फ पत्तों वाले प्लांट्स पर ही नहीं, फूलों वाले प्लांट्स पर भी कर सकते हैं। और ज़रूरी नहीं कि गर्मी के पौधे के लिए ही, हर मौसम में हर पौधे के लिए आप इस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल बेहिचक होकर के कर सकते हैं, क्योंकि पहली चीज़ तो ये हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक है और ऑरेंज पील जो है काफ़ी फ़ायदेमंद होता है किसी भी पौधे के लिए। अगर आपके पौधे में फूल खिले हैं या फिर कलियाँ बनी हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि चींटियों का आक्रमण हो जाता है, इंसेक्ट का अटैक होता है, मिली बग्स काफ़ी मात्रा में लगते हैं, खासकर गुड़हल हिबिस्कस के पौधे में, जो मैं आपको यहाँ वीडियो में दिखा रही हूँ।
इस पौधे में काफ़ी ज़्यादा इंसेक्ट का अटैक होता है। ये पौधा इंसेक्ट को काफ़ी अट्रैक्ट करता है अपनी ओर, इसलिए मिली बग्स तो इसमें लगना ही लगना है अगर आपके पास ये पौधा है तो। लेकिन इस फर्टिलाइज़र को एज ए पेस्टिसाइड भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे आपके पौधे भी सेफ रहेंगे, कलियां खिलने से पहले गिरेगी नहीं, इंसेक्ट दूर रहेंगे, क्योंकि इसका जो स्मेल होता है वो काफ़ी स्ट्रांग होता है, जो कीड़े मकोड़ों को कुछ खास पसंद नहीं होता। आपके प्लांट में जब तक ये स्मेल बरकरार रहेगा आपके प्लांट्स इंसेक्ट फ्री रहेंगे। तो चलिए अब देख लेते हैं कि इस फर्टिलाइज़र को बनाते कैसे हैं। तो सबसे पहले हमने लिया है एक शीशे का जार। अगर पॉसिबल है तो आप शीशे का जार ही लें, और नहीं है तो फिर आप किसी प्लास्टिक का बॉटल भी ले सकते हैं। इसमें हमने एक जार पानी भर लिया है। उसके बाद कुछ ऑरेंज के छिलके लेने हैं। इसमें आप पानी के हिसाब से ऑरेंज के छिलके ले सकते हैं, मात्रा कम या ज़्यादा होने से भी कोई फ़र्क खास नहीं पड़ेगा। तो मैंने यहाँ चार से पाँच संतरे के छिलके लिए हैं और एक लीटर जितना पानी लिया है। सभी को इस जार में भर देना है और ये हंड्रेड परसेंट नॉर्मल वाटर है, इसमें मैंने और कुछ भी मिक्स नहीं किया है। मैं इतना डिटेल में इसलिए बोलती हूँ क्योंकि फिर बाद में आपके कमेंट्स आते हैं, काफ़ी सारे कन्फ्यूजन्स होते हैं, वो ना रहे इसीलिए। उसके बाद आपको एक देखिए इतना छोटा सा गुड़ का एक टुकड़ा डाल लेना है। कोशिश कीजिएगा एक चीनी वाला गुड़ आता है वो ना लें, ये जो काला वाला गुड़ होता है ये लें। गुड़ का टुकड़ा आपको डाल लेना है और उसके बाद देखिएगा कि गुड़ का टुकड़ा नीचे तल पर बैठ जाता है। अगर आपको पता करना है कि फर्टिलाइज़र बन करके तैयार हुआ है कि नहीं, उसका भी एक तरीका है, वो भी मैं आपको बताऊंगी। उसके बाद आपको क्या करना है, जो जार है जिसमें आप इसे रखने वाले हैं उसका कैप ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि इस जार को आपको खुला नहीं छोड़ना है, कैप लगाना है। और जो कैप आप लगाने वाले हैं उसमें आपको कुछ होल्स बना लेने हैं। ऐसा करना क्यों ज़रूरी है आपको वीडियो में खुद पता चल जाएगा। तो चलिए हमने फटाफट से ज़्यादा नहीं तीन से चार होल्स बनाए, इतना ही काफ़ी। इसके बाद जार को बंद कर देना है इस कैप से और जार को हंड्रेड परसेंट इंडोर जगह पर ही रखना है। उसके बाद आपको इसे बीच में बिल्कुल भी खोलना नहीं है, देखना नहीं है, ना कोई एक्स्ट्रा वाटर इसमें मिलाना है। चलिए देखते हैं अब दो महीने के बाद का रिजल्ट। दो महीने के बाद हमारा फर्टिलाइज़र कुछ इस लुक में आ गया है। जो पानी है वो थोड़ा सा हल्का पीला नज़र आएगा। कई बार आप उन्हें वीडियोस में देखा होगा कि ऑरेंज के छिलके का फर्टिलाइज़र बिल्कुल फ्रूटी के कलर का नज़र आता है, पीले कलर का। तो ऐसा कभी नहीं होता है। आप साल भर भी ऑरेंज के छिलके को पानी में डाल करके रख देंगे तो उसका कलर कभी भी उतना ज़्यादा पीला नहीं होता है, या जो संतरे के छिलके का कलर होता है उस तरीके का कभी नहीं कलर आएगा। अगर आप उसमें एक्स्ट्रा कलर वगैरह मिला देते हैं तो वो अलग सी बात है। तो दो महीने के बाद हमारा जो फर्टिलाइज़र का लुक है इस तरीके से है।
अब इस्तेमाल करने का तरीका मैं आपको बताती हूँ। इस्तेमाल करने से पहले आपको इसे अच्छे से शेक कर लेना है। जैसे किसी भी लिक्विड चीज़ को आप यूज़ करते हैं तो उस पर लिखा होता है शेक वेल बिफोर यूज़, तो यही काम इस पर भी करना है। अच्छे से हिला लेना है। उसके बाद आप इसे किसी भी चीज़ में थोड़ा सा निकाल लें। ये जो आपका फर्टिलाइज़र बना है बिल्कुल बायो एंजाइम्स की तरह ही काम करेगा, बल्कि आप इसे फर्टिलाइज़र की जगह पर बायो एंजाइम्स भी बोल सकते हैं। यहाँ पर देखिए एक छोटी सी गिलास में मैंने इसे निकाला है। आपके पास जो नॉर्मल गिलास का साइज है उससे एक क्वार्टर आप इसे बोल सकते हैं, मतलब आधे गिलास का फिर आधा, इतना हमने लिया है। उसके बाद एक नॉर्मल साइज का हमने गिलास लेना है और नॉर्मल साइज के गिलास में एक गिलास पूरा पानी भर लेना है इस तरीके से। ये हंड्रेड परसेंट नॉर्मल पानी है। तो ये हमने एक गिलास यहाँ पर पानी ले लिया। थोड़ा सा पानी हमने ज़्यादा भर लिया है तो चलिए थोड़ा सा खाली कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ जो फर्टिलाइज़र है ये हमने इसमें पूरा डाल लेना है। डालने के बाद थोड़ा सा इसे चलिए मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद अब ये बिल्कुल रेडी है प्लांट्स में जाने के लिए। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि ये चीज़ आपको मिट्टी में नहीं डालनी है। क्यों नहीं डालनी है वो मैं आपको बता देती हूँ, क्योंकि ये संतरे के छिलके का जो फर्टिलाइज़र होता है तो संतरे का नेचर होता है एसिडिक। एसिडिक कोई भी चीज़ हम मिट्टी में बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं डाल सकते हैं। फिर हमने इसे बनाया क्यों, कहाँ इस्तेमाल करेंगे, वो सब मैं आपको बताऊंगी दोस्तों। लेकिन चलिए उससे पहले मैं उनके नाम हाईलाइट कर देती हूँ जिन्होंने मेरे पिछले वीडियोस में सही जवाब दिया था। उनके नाम है राज लैमुएल और ललिता बजाज जी, परमीला देवी और आथर्व जी फतेहपुर से, परमजीत जी इंदौर से, जेपी सिंह जी, अनु राजेश, सतिंदर कौर जी और गाव्या कोठारी जी। तो अब मैं बता देती हूँ इसे हमने बनाया ही क्यों इतनी मात्रा में। एज ए पेस्टिसाइड, पेस्टिसाइड के रूप में इसे स्प्रे बॉटल में भर के इसका छिड़काव करेंगे हम पौधे के ऊपर। इतनी ज़्यादा मात्रा में इसीलिए इसे मिलाया है ताकि इसका स्मेल खूब स्ट्रांग हो और पत्ते के ऊपर ये लंबे टाइम तक बना रहे, ताकि इंसेक्ट दूर रहें। अब चलिए मैं आपको बताती हूँ मिट्टी में कैसे डालना है। मिट्टी में डालने के लिए आपको सबसे पहले एक लीटर पानी ले लेना है। अब एक लीटर पानी में ये फर्टिलाइज़र, ये आधा गिलास, ये भी बहुत ज़्यादा है, आधा गिलास से भी आपको आधा क्वांटिटी कर लेना है। क्योंकि एक लीटर पानी में मैं इसीलिए समझा रही हूँ क्योंकि एक लीटर कैलकुलेशन करने के लिए थोड़ा सा इजी रहेगा। तो हमने बिल्कुल वन फोर्थ इस छोटे गिलास से इस फर्टिलाइज़र को लिया है। एक लीटर पानी में जब हम इसे मिक्स करेंगे तो पानी का कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा।
अब हम इसे मिट्टी में दे सकते हैं। अब यहाँ पर आप देखिए कि मेरे गमले की जो मिट्टी है थोड़ी सी गीली नज़र आ रही है आपको, इसीलिए मैं इस लिक्विड फर्टिलाइज़र को थोड़ा ही थोड़ा दूंगी, क्योंकि जड़ें गले ना बहुत ही ज़्यादा गीले होने की वजह से और ड्रेनेज होल से वेस्ट ना हो। तो जिसमें थोड़ी सी मिट्टी ड्राई है उसमें मैंने ज़्यादा डाला है और जिसमें मिट्टी गीली है उसमें मैंने थोड़ा सा कम डाला है। और पॉट का साइज़ बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, दस इंच का पॉट है। अब आप कैसे डालेंगे? मैंने एक लीटर में बिल्कुल आपने देखा करीब टेन एम एल जितना ये फर्टिलाइज़र डाला है। तो पानी और फर्टिलाइज़र का रेशियो यही रखिएगा, एक लीटर पानी में ten M L fertilizer enough है। लेकिन अगर आपके गमले की मिट्टी बिल्कुल ड्राई है तो आप उसकी क्वांटिटी ज़्यादा रखें, गीली है तो फिर थोड़ा कम डालिए। बहुत ज़्यादा गमले के लिए बनाना है तो उसी अंदाज से चार लीटर पाँच लीटर पानी दीजिए। चार लीटर पानी में फोर्टी एम एल ये फर्टिलाइज़र डालिए, पाँच लीटर पानी में फिफ्टी एम एल डालिए। इस तरीके से कैलकुलेट करके आप अपने हिसाब से फिर रेशियो मेज़र करके फर्टिलाइज़र बनाएंगे। इस फर्टिलाइज़र को आप दोबारा से पंद्रह से बीस दिन के बाद इस्तेमाल कर सकते हैं। छिड़काव अगर अपने पौधे के ऊपर एज ए पेस्टिसाइड करना चाहते हैं तो हफ्ते में दो से तीन बार कर सकते हैं। तो दोस्तों अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको कैसे पता चलेगा कि दो महीने में या तीन महीने या डेढ़ महीने में ये फर्टिलाइज़र बन गया है। संतरे के छिलके जो ऊपर तैर रहे होंगे आप देखेंगे नीचे तल पर बैठने लगेंगे, तभी आप समझ जाएं कि ये हमारा फर्टिलाइज़र बन गया है। अब मैं आपको वो भी बता देती हूँ कि शॉर्टकट तरीका क्या है। एक बॉल में पानी लें, कुछ संतरे के छिलके लें, थोड़ा सा गुड़ का टुकड़ा लें, सभी को धीमी आंच पर बॉईल कर दें दो से चार मिनट। ठंडा हो जाए, पानी मिक्स करें खूब सारा और प्लांट्स में डाल दें। अब आप कहेंगे तो फिर मैंने दो महीने क्यों दिए? उसका जवाब ये है कि मुझे बार-बार ये बॉईल करने वाला काम नहीं करना पड़ेगा। अब जो ये मेरा बायो एंजाइम बन करके तैयार हो गया है, इसका इस्तेमाल मैं कभी भी कर सकती हूँ, मुझे बार-बार बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप लॉन्ग प्रोसेस भी चूज़ कर सकते हैं या शॉर्ट प्रोसेस भी चूज़ कर सकते हैं, चॉइस इज़ योर्स। तो दोस्तों नियम के मुताबिक आज की वीडियो का मेरा सवाल है कि मैंने कितने संतरे के छिलके इस्तेमाल किए हैं और मिट्टी में देने के लिए मैंने कितनी क्वांटिटी में इस फर्टिलाइज़र को पानी में मिक्स किया है। सवाल के जवाब तो दीजिएगा ही, साथ ही अपना नाम आप कहाँ से ये ज़रूर लिखें। प्लांट्स रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है बेहिचक कमेंट सेक्शन में पूछें, मैं हर एक कमेंट का रिप्लाई करती हूँ। आज का वीडियो यहीं तक। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा, अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। मैं मिलूंगी आपसे परसों फिर किसी न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, take care, happy gardening, stay connected, thank you very much.